Yes students, now we will continue with the worksheet 3. Questions को समझते हैं बेटे, आपको बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। क्वार्टर टू और क्वार्टर पास्ट कैसे हमने फाइंड आउट करना है। Fill in the blank, the first question is done for you. First question आपके लिए किया गया है, देखिए इसको भी हम एक बार समझेंगे। The hour hand is between six and seven. जो आवर हैंड है यानी कि जो छोटी वाली सुई है इसको कहते हैं आवर हैंड, ये सिक्स और सेवन के बीच में है, ठीक है। लेकिन इसको हम समझेंगे कैसे कि सिक्स और सेवन के बीच में है, हमें कैसे पता चलेगा? आपने बेटे अपनी पेंसिल लेनी है, ठीक है, पेंसिल का यूज करेंगे और अपनी पेंसिल को इस तरह से रखना है और सुई की जो टिप है और अपनी पेंसिल की टिप को मिलाना है इस तरह से, ठीक है। अब आप देख सकते हैं, ये देखिए मैं इसको क्लोज कर रही हूँ, लेफ्ट में बेटे सेवन है और राइट में सिक्स है, सेवन और सिक्स के बीच में आ रही है ये पेंसिल, ठीक है, सेवन और सिक्स के बीच में आ रही है पेंसिल, इसका मतलब सेवन और सिक्स के बीच में है आवर हैंड। आपने इस तरह से इसको पेंसिल को यूज करना है, नोक से नोक मिलानी है, ये टिप है जो, इस टिप को ऐसे मैच करना है तो आपको पता चलेगा कि ये जो, अ, आवर हैंड है ये सेंटर में है, ठीक है, एग्जैक्ट ये सेवन पे नहीं है, ठीक है। तो यहीं पे हमारा जो आंसर था वो यही था, सिक्स और सेवन के बीच में आवर हैंड है। अगला क्या लिखा है, the minute hand is at eight. ये तो आपको दिख ही रहा है कि एट पे है मिनट हैंड। मिनट हैंड आपको पता है जो बड़ी वाली सुई होती है वो मिनट हैंड होती है, ठीक है बेटे। और टाइम कैसे बताएँगे, देखिए फोर्टी मिनट्स पास्ट सिक्स। अब हमें कैसे पता चला ये फोर्टी मिनट्स है, क्योंकि मैंने आपको बताया था जो नंबर है इसको फाइव से मल्टीप्लाई करना है, फाइव एट जा फोर्टी और पास्ट सिक्स यानी कि बेटे छह तो बज गए थे, ठीक है। ट्वेल्व के बाद अगर आप इस तरह से आओगे राइट से मूव करते करते एट तक, तो फोर्टी मिनट तो बीत गए, तो बीत गए तो इसका मतलब बीतने के लिए हम क्या लगाएँगे, पास्ट, ठीक है। तो फोर्टी मिनट्स पास्ट सिक्स, छह बजे हो, छह बजकर चालीस मिनट हो गए, बीत गए चालीस मिनट, ठीक है। और या फिर इसको इस तरह से भी हम दिखा सकते हैं, मैंने बताया था आपको पहले भी कि जो लेफ्ट में होता है ये आवर के लिए होता है और टू डॉट्स के बाद ये राइट वाला जो है वो मिनट के लिए होता है बेटे, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमने, अ, जो अभी हमने जो आइडिया लगाया था कि सेवन और सिक्स के बीच में है, सेवन और सिक्स में नंबर छोटा कौन सा है, सिक्स छोटा है, तो सिक्स को आपने यहाँ लिखना है, ठीक है। दो नंबर को जब आप कंपेयर करेंगे आवर हैंड में, जो छोटे वाला नंबर होगा उसको लेफ्ट में लिखेंगे और जो मिनट है बेटे वो आपने यहाँ राइट में लिखना है, फोर्टी मिनट, जो आपने फाइव को मल्टीप्लाई किया था एट के साथ। मिनट हैंड जिसके ऊपर भी होगी, जिस नंबर पे होगी, उसको फाइव से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है? आई होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर है। एक बारी हम बी पार्ट पे चलते हैं और क्लियर हो जाएगा। The hour hand is between dash and dash. Hour hand जो है वो किस किस के बीच में है, एक बारी देख लेते हैं हम। आवर हैंड तो ये है छोटी वाली सुई। अब हमने ये अपनी पेंसिल को रखा तो हमें पता चला कि ये तो फाइव और फोर के बीच में है, है ना, फाइव और फोर के बीच में है। ठीक है, तो हम लिख देते हैं यहाँ पे फोर पहले लिखेंगे एंड देन फाइव। ठीक है बेटे, ये सबसे बेस्ट तरीका है। अपनी पेंसिल को इस तरह से रखिए, टिप से टिप मिलाइए। ठीक है, ये देखिए आपको पता चल रहा है कि फोर और फाइव के बीच में है आवर हैंड। आगे क्या लिखा है, the minute hand is is at dash. किस पर है मिनट हैंड? टू पर है, दिख रहा है ना बेटे, टू पे, टू को पॉइंट आउट कर रही है ये मिनट हैंड, तो यहाँ लिख देंगे हम टू। अब हमें टाइम बताना है, टाइम कैसे पता चलेगा? अब ये देखिए ट्वेल्व को क्रॉस कर गई सुई, है ना, ये देखिए ये ट्वेल्व को क्रॉस कर रहा है, राइट की तरफ मूव कर गया, वन टू, टू पे आ रहा है मिनट हैंड। ठीक है, टू को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से, फाइव टू जा टेन, तो टेन मिनट्स बीत गए, ten minutes passed four. Four क्यों? क्योंकि फोर और फाइव के बीच में है सुई, और फोर और फाइव में छोटा कौन है? फोर छोटा है, तो इसीलिए फोर का जो टाइम है वो बताया जा रहा है, फोर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ठीक है, बड़ा नंबर नहीं लिखेंगे, छोटा नंबर लिखेंगे। इसी तरह से आपने जो फोर यहाँ लिखा था इसी को आपने यहाँ पे लिख देना है, फोर फिर two dots and then ten. ठीक है, यानी कि फोर टेन हो गए, चार बजकर दस मिनट हो गए। ओके।